हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI foundation classes में। तो आज की इस वीडियो में गाइस मैं चर्चा करूंगा चार अलग अलग कंपनियों के द्वारा आयोजित किए जाने वाले एक केंपस प्लेसमेंट के बारे में। आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस आप लोगों को रेगुलर मिलते रहें। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं जियो मेरठ कंपनी के बारे में, ठीक है। ये जो कंपनी है ये आयोजित कर रही है केंपस प्लेसमेंट 21 नवंबर 2022 को, कहाँ पर? गवर्नमेंट ITI साकेत मेरठ में, ठीक है। यहाँ पे पोजीशन जो है ट्रेनी रहने वाली है, ITI all trades and graduate, ITI all trades और ग्रेजुएट जो है यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। 18 प्लस एज वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है, ठीक है। 18 प्लस उम्र होनी चाहिए, चाहे मैक्सिमम उम्र कितने भी हो, सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल होंगे, योग्य होंगे, ठीक है। मेल और फीमेल दोनों ही यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है अट्ठारह आठ हज़ार से अधिक सैलरी यहाँ पे रहेगी गाइस। इसके बाद में देखिए गवर्नमेंट ITI साकेत मेरठ में जो है 10 बजे सुबह 21 नवंबर को इस केंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जाएगा। आप लोगों को रजिस्टर जो रजिस्ट्रेशन है वो किस तरीके से करना है, यहाँ पे जो है ये क्यूआर कोड दिया हुआ है, इस क्यूआर कोड पे जो है आप लोग स्कैन करके यहाँ से आप लोगों को एक फॉर्म मिलेगा, यहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो गाइस ये तो हुई फर्स्ट कंपनी की बात। अब हम बात करेंगे सेकंड कंपनी की। सेकंड कंपनी है गाइस अपने पास में BGM holding limited Noida, ठीक है। ये भी जो है 21 नवंबर को वहीं गवर्नमेंट ITI साकेत मेरठ में जो है केंपस प्लेसमेंट आयोजित कर रही है। पोजीशन रहेगी आप लोगों की trainee, ITI all trades वाले कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। एज क्राइटेरिया इस कंपनी के लिए 18 से 25 वर्ष, मेल और फीमेल सभी अप्लाई कर पाएंगे। और जो सैलरी है वो रहेगी आप लोगों की 12,000 से 15,000 के बीच में, ठीक है। यहाँ पे फिर से वही क्यूआर कोड गिवन है, यहाँ पे आप लोग स्कैन करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। गाइज इसके बाद में हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट कंपनी की ओर। थर्ड कंपनी है अपनी KMC electronics limited Kotdwar, ठीक है। KMC electronics limited ये कंपनी है, इसमें भी पोजीशन ट्रेनिंग रहेगी। ITI all trades apply कर पाएंगे गाइस। 18 से 25 वर्ष जो है यहाँ पे एज क्राइटेरिया है, मेल और फीमेल, बॉयज़ और गर्ल्स दोनों अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी रेंज है यहाँ पे बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये, ठीक है। वही इक्कीस नवंबर को ये आयोजित हो रहा है, ठीक है, इक्कीस नवंबर को उसी कॉलेज में, ठीक है। एक ही कॉलेज में ये इक्कीस नवंबर को चार अलग अलग कंपनियां हैं जो केंपस प्लेसमेंट का आयोजन कर रही है। गाइस आगे देखिए, वही यहाँ पे फिर से क्यूआर कोड गिवन है, यहाँ पे आप लोग स्कैन करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट कंपनी की ओर। थर्ड फोर्थ नंबर की कंपनी है अपने पास में द टेक्नो सोर्स नोएडा, ठीक है। ये कंपनी भी वही गवर्नमेंट ITI मेरठ सा, साकेत मेरठ में जो है इक्कीस नवंबर 2022 को केंपस प्लेसमेंट आयोजित कर रही है। पोजीशन आप लोगों की ट्रेनिंग रहने वाली है गाइस। ITI all trades यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। 18 से 28 वर्ष तक एज क्राइटेरिया रखा गया है। मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बारह से बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार तक जो है आपका सैलरी रहने वाला है। और गाइज यहाँ पे भी जो है वही आप लोगों को क्यूआर कोड स्कैन करके रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है वो फिल करना है, ठीक है। तो आई होप कि गाइस आज का वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल रहेगा। इसी तरह के यूजफुल वीडियोस ITI केंपस प्लेसमेंट से रिलेटेड, चाहे केंपस प्लेसमेंट पूरे भारत के किसी भी राज्य में आयोजित किया जा रहा हो, सभी जो केंपस प्लेसमेंट्स है उनकी इंफॉर्मेशन रेगुलर यदि आप लोगों को प्राप्त करनी है तो आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।